हेलो गाइज वेलकम यौल वन्स अकेन जिसा कि आप सभी को पता है बेसी पार्ट सेकेंड के लिए हमने फिनॉल शुरू किया है उसमें आज हम अपना लेक्चर नंबर 4 लेकर रहे हैं लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था एसेडिक नेचर ऑफिनॉल ठीक है जिसमें हमने करता है यानि कि यह एच प्लस को त्याग कर क्या बनाता है और साथ में एच प्लस त्याग देता है त्यादिक नेचर को प्रदर्शित करता है ठीक है इस पर हमने अलग-अलग सब्स्टिटुएंट का प्रभाब भी देखा था अगर हम ऐसे इलेक्ट्रों विड्रॉइंग करें इलेक्ट्रों दान दे तो वह क्या कर देते हैंसिटी को घटा देते हैं जैसे फ़ॉर एक्जामपल अगर हम यह लगाएं अनुटू ग्रूप है सी अल है फ्लोरीन है यह सबी कैसे ग्रूप है इलेक्ट्रों यह से अगर हम बेंजीन रिंग पर क्या लगा दें एनुटू लगा दें यहां फिर फिर ओल पर हम क्या लगा दें एनुटू की वज़ें लगा दें यह सभी क्या है क्लोरीन लगा दें यहां फिर हम क्या लगा दें फ्लोरीन लगा दें यह सभी क्या है यह सभी इलेक्ट्रो लगाते हैं ना जैसे इलेक्टरोंग को करते हैं अपनी तरफ हिसते हैं वहीज़े से ग्रूप लगा लेंगे और आक्सिजन पर एलेक्ट्रॉन डिंसिटी बढ़ेगी और ऐसीदी कम हो जाएं गजो इलेक्ट्रों रिलीजिंग ग्रूप है जो इलेक्ट्रोनों को देते हैं रिंग के अंदर रखका देते हैं वो क्या कर देते हैं एसीडिटी को घटा देते हैं जैसे कि एनेच 2 है जैसे कि हमारा CH3 групп है ठीक है? जैसे कि हमारा जैसे कि हमारा कya है? जैसे कि हमारा है CH3 की जगा C2H5 लगा दो तो ये सभी कैसे group है? ये सभी electron releasing group है तो ये acidity को क्या कर देते हैं? घटा देते हैं ये क्या है सभी हमारे electron releasing group है इसलिए acidity को क्या कर देते हैं, acidity को घटा देते हैं, और ये सबी acidity को क्या करते हैं, ये सबी acidity को बढ़ा देते हैं, तो ये हमने देखा था पिछले वीडियो में, ठीक है, और ये ऐसा क्यों है, क्योंकि O- आइन, ये जो phenoxide आइन है, जिस पर O- लगा हुआ है, ये resonance stabilized है, य जादा रहेगी, ठीक है, अगर comparison की जाए, किसकी, एक है हमारे पास CO, यहाँ पर है, RCOOH, acidic acid, और एक है हमारे पास क्या है, एक है हमारे पास ROH, एलकोहल, और एक है हमारे पास phenol, अगर हम comparison करें, तो comparison तो हमने शुरू में भी दिखा रखा था, है ना, शुरू में भी दिखा रखा था, तो कौन सबसे जादा, ये इसको हमने number 1 दे दिया, ये second दे दिया, और ये क्या दे दिया, हमने इसको third, ठीक है, तो कौन सबसे जादा acidic ये क्या बनाएगा, ये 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 बनाए जिसकी वज़े से पॉजिटिव होता है तो यह क्या करेगा नेगेटिव चार्ज को ज्यादा अपनी तरफ खीचेगा और दूसरा अगर हम देखें तो यहां पर जो नेगेटिव चार्ज यह कैसा है डी लोकलाइजड भी है तो जो हमारे कार्वोग्जिलिक अमल होते हैं इस उलक्रान रिलीजिंग गृप होता है ऑघरी क्या करता है फिम दैखें यह आइन्स की वज़े से रेजोनेंस की बज़े मागे से इसल lanç यह ज़्यादा बनथा है तो गया है गृते ऑसे का ओर्डर क्या हो जाता है थार्ड जो है वह सबसे कम होते हैं ठीक है यह मैंने शुरुआत में भी बताया था कि क्रवागजलीड लीडे है क्योंकि वह क्या बनना है नau, अगय Bellane शुरृूर्वारो क सबसे जादा बढ़ जाती है जहां यहां पर भी रहे हैाल गज्योट स्ट्रक्चर्स बन रहे हो ए67 ऐसेडाइब हुए उतना जाहद़ा जैसंक नहीं है जितना काप tutte होते हैं तो यह उता इन वह संुद्स ऑ करने को अगर Correct ऐसक गण होते हैं कि अगर हम देखेंगे कि ऊसे जाने केकिन की अब हरहा है है इनको इसे एसंट को अगर सिक होते ये कोई reaction देंगे उसमें ये अगर acidic behavior प्रदर्शित कर रहे हैं वहीं से तो हमें पता लगेगा कि ये कैसे होते हैं acidic होते हैं तो वो कौन सी reaction है जो phenol के acidic behavior को प्रदर्शित करती हैं हम उनको देखेंगे अब तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हम क्या करने वाले हैं फिनॉल की अमली है प्रकृति के कारण अभिक्रिया है कि आखिर फिनॉल की जो acidic nature होती है उसकी बज़ए से ये कौन कौन सी reaction देता है एक reaction तो हम वही करेंगे जो हमें alcohol में भी की थी उनकी acidic nature को प्रदर्शित करने के लिए याद हैना आप सभी को कौन सी reaction है वो जो monohydric में भी की थी dihydric में भी की थी trihydric में भी की थी और ये बताया था कि ये प्रदर्शित कर रही है कि oxygen और hydrogen के बीच का जो bond होता है वो क्या होता है polar होता है जाते हैं सक्रिय धातू जैसे की sodium potassium lithium ठीक है आधी सक्रिय धातू के साथ अभिक्रिया में अभिक्रिया द्वारा लिखते हैं अभिक्रिया द्वारा H2 gas बाहर निकलती है ये reaction हमने alcohol में भी पड़ी थी जहां हमने उनकी किस के साथ sodium के साथ reaction कराई थी तो sodium क्या करता है electron देता है N A Plus बनाता है एक electron देगा उस electron को अगर H Plus निकल रहा है तो क्या गड़ीगा उस electron को grand कर लेगा और H2 gas में बदल कर बाहर निकल जाएगा और अगर H2 gas बाहर निकल रही है इसका मतलब कि जो भी हमारा substrate है वो क्रियाधार है वो क्या कर रहा है, अमली ये प्रकृति को प्रदर्शित कर रहा है यानि कि यहाँ पर क्या होगा, यह होगा कि हमारे पास अगर फिनॉल है, जब मैं इसकी रेक्शन किस से कराऊंगी सोडियम मेटल के साथ कराऊंगी, तो मुझे क्या मिलेगा मुझे ये मिलेगा, कि जो फिनॉल है वो H प्लस त्याग देगा और यहाँ पर क्या रह जाएगा, O माइनस और इसको कौन स्टेबलाइस करेगा, Na प्लस जब यह Na प्लस बनेगा, जब सोडियम क्या बनेगा Na प्लस बनेगा, तो एक इलेक्ट्रोन बाहर भी निकालेगा और यहाँ से कौन बाहर निकला है, यहाँ से बाहर निकला है H प्लस, तो H प्लस क्या करेगा, इलेक्ट्रोन को ले लेगा और क्या बना लेगा, H2, 1Y2, H2 गैस की रूप में बाहर निकल जाएगा, तो यहां से हमें क्या प्राप्त होगी, 1y2, h2, gas प्राप्त होगी, है न, कैसे प्राप्त होगी, यह electron निकला, इस electron को कौन ले लेगा, h plus ले लेगा, h plus के पास electron नहीं है, जैसे h plus ले लेगा, किस में change हो जाएगा, h में, और यह क्या हैंगे, h2 gas होती होता है, 1y2, h2 gas, ऐसे भी लिख सकते हैं, पढ़ा होगा, कही बहर देखा होगा, तो यहां से बाहर निकल जाती है, इसका मतलब, यह जो reaction है, सक्रिय धातू को इसाथ, यह प्रदरशित करती है, कि फिनॉल जो होते हैं, वो acidic nature के होते हैं, फिनॉल जो हैं, वो acidic nature के होते हैं ठीक है वाई, और कोई reaction, जो हमने alcohol में कराई हो, जो की alcohol की अमलिये nature को प्रदरशित करती हो, याद है आपको, पढ़ा है ना, याद है, कौन सी है दूसरी, ग्रिन नियार, अभिकर्मक के साथ, अभिकरिया, जब हम इसकी reaction किसके साथ कराते हैं, ग्रिन नियार, अभिकर्मक के साथ कराते हैं, है ना, जैसे फिनॉल है, हमारे पास ये, फिनॉल है, जब मैं इसकी reaction, CS3, MGBR, इसके साथ कराऊंगी, तो क्या होगा, अगर ये H+, त्या opening तो जब myślas three minus की रूप में बाहर निकलेगा तो यहां से क्या लेगा यहां से proton ले-ले-ले-ले-ले-ले-ल और यह क्या बन जाएगा e O- इसको कौन stabilize करेगा Mg plus Br ये stabilize करेगा और साथ में क्या मिलेगा हमको CH4 क्योंकि अगर ऐसी reaction हो रही है CH4 का formation हो रहा है यानि यहां से CH3 minus निकल रहा है यहां से H plus ले लेगा और H plus तभी लेगा जब phenol क्या देगा H plus त्यागेगा है ना तभी तो यह H plus ले पाएगा तभी तो CH4 बनेगा इसका मतलब यह जो reactions हैं दोनों यह प्रदर्शित करती हैं कि हमारा जो phenol होता है वो कैसी प्रकृति का होता है वो phenol जो होता है वो अमलिये प्रकृति का होता है कैसा होता है अमलिये नेचर का होता है नोट कीजे जल्दी से थार्ड जो रियक्शन है जो अमलिय प्रकृति को प्रदर्शित करती है वो है छारों के साथ अविक्रिया छारों के साथ अविक्रिया अगर यह अमल है अगर फिनोल अमल की तरह व्यभार कर रहा है H प्लस दे रहा है तो चार के साथ react करके क्या होता है acid-base reaction होती है पढ़िये ना अम चार के साथ react कर जाते हैं और क्या बनाते हैं पानी बनाते हैं लवर्ड और पानी बनाते हैं तो ऐसी reaction होनी चाहिए अगर phenol H plus दे रहा है तो देख लेते हैं तो हमने देखा जब हम reaction कराएंगे तो हम देखेंगे कि फिनॉल जो है फिनॉल प्रवल चारों के साथ अविक्रिया करता है यानि कि H प्लस तो देता है लेकिन अगर हम दुर्वल चार ले ले लें तो उसके साथ नहीं देगा अगर हमने कोई प्रवल चार लिया है तो तो reaction देगा अधर्वाइज हमने कोई वीक बेस ले लिया तो वह रियक्शन नहीं देगा यानि वीक वेस के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो फिनोल से H+, निकल वा सके तो वीक वेस के साथ कोई reaction नहीं होगी यानि कि अगर फिनोल इसके साथ रियक्ष कर रहा है यह है फिनोल इसकी reaction में कराती हूँ अगर यह एच प्लस दे रहा है तो यहां से H+, लेकर H2O बाहर निकल जाएगा और दूसरा क्या बनेगा? salt बनेगा लवन लवन पानी तो बनता है अमल चार की reaction से यह अमल की तरह विवार कर रहा है यह चार तो क्या बनेगा? पानी तो बन गया? लवन और बनना चाहिए तो यह बनेगा O-NA+, तो बन गया वही लवन यह क्या बना हमारा? लवन है फिनोल का sodium derivative है sodium डित्पुन है फिन अगर नोट कर लिया होगा इसको मिटा देती हूं इतना नोट कर लिया है जल्दी से लिखिए कि रागी चलते हैं वहीं अगर हम फिनोल की reaction इससे कराएं फिनोल की reaction इससे कराएं NaHCO3 sodium bicarbonate यह कैसा चार है? यह एक दुर्वल चार है क्या है? दुर्वल चार है तो यह यहाँ से H+, को बाहर नहीं निकाल सकता तो जब हम इसके साथ reaction कराएंगे तो हमें क्या होगा? क्या प्राप्त होगा? हमें प्राप्त होगा no reaction No reaction मतला कुछ भी प्राप्त नहीं होगा यह reaction होगी ही नहीं यह acid-base reaction होगी ही नहीं क्योंकि यह क्या है? दुर्वल चार है इससे पता चलता है कि जो फिनोल है वो अमलिय नेचर प्रदर्शित करता है यानि चारों के साथ react करता है लेकिन कैसे? प्रवल चारों के साथ केवल प्रवल चारों के साथ reaction देगा? दुर्वल चारों के साथ कोई reaction नहीं देगा और अगर हम देखें फिनोल के acidic nature तो आप litmus test करते हैं लिटमस test में क्या होता है? जो हम नीला निटमसıl paper लेते हैं जब हम उसको किसी acid में डालते हैं तो वो कैसा हो जाता है? रेड तो जब हम penol ₹ engineering में litmus paper को डालेंगे यह nा तो ग्या होगा litmus paper blue से red हो जाता है. जो भी ये प्रदर्शित करता है कि phenol जो होते हैं वो acidic nature के होते हैं ठीक है? तो इतने proof enough है ये proof करने के लिए कि phenol जो होता है वो acidic nature का होता है बहुत सारे proof दे दिया ना कितने सारे reactions हैं जो ये प्रदरशित कर रही है कि phenol acidic nature का है तो आईए अब हम देखते हैं phenol की रासाइनिक अभिक्रिया आए कैसी कैसी reactions देगा phenol देखते हैं कैसी reactions देगा phenol अगर phenol के structure को अगर आप गौर से देखें तो आपको समझ में आजाए कैसी कैसी reactions देगा एक तो यहाँ पर hydroxyl group जुडा हुआ है दूसरा यहाँ पर क्या है? aromatic ring है है ना? यह क्या है? benzene ring अगर मैं यह हटा दू तो यह बची हूँ क्या बचेगी? benzene ring बचेगी ना? तो benzene ring है benzene ring अपनी अलग reactions देती है OH group जो होता है hydroxyl group अपनी अलग तरीके की reactions देता है तो यहाँ पर हम जो reactions पढ़ेंगे phenol के वो उनो तरह से पढ़ेंगे पहले हम पढ़ेंगे hydroxyl sumu की अभिक्रिया है कि hydroxyl sumu की वज़ेसे phenol कौन-कौनसी reactions देता है फिर हम देखेंगे कि अरयल sumu की वज़ेसे इस aromatic sumu की वज़ेसे phenol की क्या-क्या reactions होती है इसकी वज़ेसे जो reactions होती है वह आपने फ़स्ट यर में भी पढ़र रखी होंगी बैंजीन तो पढ़ी होगी निना फिस्ट यर में तो बैंजीन कौन कौन सी रिक्षिंस देता है जो भी रेक्षिंस बैंजीन पाया है वो इसी छे किंहों देगा क्योंकि बैंजीन कि फिनॉल की ओएच समू के कारण अभिक्रिया है यानि कि फिनॉल इस ओएच ग्रुप के बज़ए से कौन-कौन सी रियक्शन्स देता है यह जो ओएच ग्रुप है इसकी बज़ए से फिनॉल में क्या-क्या इतना तो हमने पढ़ लिया कि यह कैसा होता है एसेडिक होता है यह कैसा होता है एसेडिक होता है तो जो सबसे पहले रियक्शन्स देखने वाले हैं वह है प्रियनस है बेलिया करेंट इसको एक और नाम से भी जानने जाता है यह यह को यह तो होrei को अधम कि इसको एकाँ से भी जानते है शोलष़्वानulares के नाम से भी जाना जाता है ना तो बैंज्योइली करण्स इसमें होता क्या है कि फिनॉल जो है, फिनॉल जो है, किसके साथ, फिनॉल, बन्जोईल, क्लोराइड के साथ, अबिक्रिया द्वारा ज्या बनाता है, अभिक्रिया द्वारा किसका निर्माण करता है फैनिल बैंजो एट का निर्माण करता है किसका निर्माण करता है दिख रहा है ना उदर फैनिल बैंजो एट का निर्माण करता है अरे फैलिल लिग गया फैनिल बैंजो एट का अ है है अ है बें जोए Boulevard का कलता है निर्मार्ण करते है देखते हैं के ँद एक्षन करता है इसके साथ ो इस ये रियक्शन होती है यह हमारे पास फिनॉल था इसरो पिनॉल है और यह हमारे पास प्रिंजयल कलोराइड यहाँ पर लगाओगा CO और यह रहेगा CL यह क्या है बैंजोयल क्लोराइड जब इसके साथ रियक्षिन होती है तो फाइनली हमको प्राप्त होता है क्या प्राप्त होता है मैं इसको थोड़ा रियर्ण्ज करके लिखूंगी ऑक्सिजन है फिया है यह प्राप्त होगा CO and O dus यहीं है तो यह क्या है यह दोता है है फैनिल बैंजो एक क्या प्राप्ट होता है साहिक में हम को एच सी येल प्राप्ट होता है ये रेक्शन कैसे हुई बहुंट कैसे जानते हैं अम लिए नेचर्ट की वाज़े से हैं सुपके च fällt क्या सी avenues कि क्या करता है ऐस्वक्ता है और यहां पर और क्या है हमारे पास यहांपर है क्या देख रहे हैं हम मिक्एनेजम देख रहे हैं यहांपर क्या है कि इस तरह से सीडवल बॉंड ओ ग्रुप है इधर भी माईनश एफट वाला गुर्प लगा हुआ इधर ओक्सीजन लगा हुआ है डोल बॉन से यह क्या करेगा यह बहुत जादा कारवन को क्या बनाएगा इलेक्ट्रोन डेफिशिंट बनाएगा यह तीनों ही ग्रुप कारवन को क्या बनाएगे इलेक्ट्रोन डेफिशिंट यानि डेल्टा पॉजिटिव बनाएगे बहुत जादा इलेक्ट्रोनों की कमी है इसके पास और हम जानते हैं कि यह तो क्या बनाता है यह तो क्या बनाता है एच प्लस त्यागता है एच प्लस त्यागता है यह पिर अगर आप एच प्लस ना भी त्यागता है तो डारेक्ट ऐसे रेक्शन कराईए यह जाएगा यहाँ पर अटेक करेगा यह बनेगा क्या ओ माइनस ठीक तीक है इधर क्या है C6H5 है यहां पर क्या है O- है इधर क्या जुड़ा हुआ है क्लोरीन जुड़ा हुआ है जैसे ही यह वापस आएगा यहां से कौन बाहर निकल जाएगा c l minus जैसी negative charge वापस आएगा यहां से c l minus निकल जाएगा और प्रॉडक्ट क्या मिल जाएगा हमें प्रॉडक्ट मिल जाएगा हमको C double bond O इस तरह से जो हमारा प्रॉडक्ट है वो हमको प्राप्त हो जाता है तो यह जो रियक्शन है इस तरीखे से होती है ठीक है, नोट कीज़े जल्दी, फिर देखते हैं अगली रियक्शन जो अगली रियक्शन है, वो है S3 करण, यहां इसको बोलते हम OACYLी करण, क्या गोलेंगे इसको, OACYLी करण तो लिख लीजिए OACYLी करण का मतलग, जो भी S3 करण होगा, यहां AACYLी करण होगा SIL ग्रूप आएगा, वो कहां पर जुड़ेगा, ऑक्सिजन पर जुड़ेगा इसलिए इसको OACYLी करण भी कहते है ठीक है, तो यह reaction हम कई बार पढ़ चुके है alcohols में भी पढ़ा है हमने, याद है न, alcohols में भी हमने S3 करण कराए था, किसकी उपस्तिती में, अमली की उपस्तिती में और यहां पर भी हम S3 करण कराएंगे अमली की उपस्तिती में भी करा सकते हैं, और यह आ किया करते हैं क्या करते हैं किसके साथ यह हम कई बार कर चुक ए का चुके सीटिक के साथ कि अविक्रिया कर क्या बनाते हैं एस्टर बनाते हैं क्या बनाएंगे एस्टर बनाएंगे सक है तो आपको पता उनुची मेकैनजम लों इसकी कर आ करा रहें सी एस थ्री सी डवल बॉर्ण ओ सी एल ठीक है इसाइल क्लॉराइड भी बोलते हैं इसे ठीक है इसके साथ रेक्शन करा रहे हैं रियक्शन एने ओच यह फिरीडीन की उपस्तिती में भी हो सकती है यहां फिर कंसंट्रेट इस टू एसो 4 यानि चाहर यहां माध्य में भी हो सक्ति है और अमली माध्य की ओसती है फाइनली हमको क्या पर दूगा ओ पर यानि कि सेम तरीके से reaction हम किसके साथ करा सकते हैं acetic and hydride के साथ भी करा सकते हैं यह है OH, acetic and hydride क्या होता है CS3, C double bond O, O, C double bond O, CH3 यह क्या है हमारा AC2O, acetic and hydride यह भी reaction क्या हो सकती है NaOH, Pyridine या फिर अमलिकी उपस्तिती में Concentrate S2SO4 की उपस्तिती में हो सकती है तो यहाँ पर भी क्या आएगा product same ही मिलेगा यहाँ पर भी O, C, double bond O, CH3 यह प्राप्त होगा साथ में यहाँ से हमें क्या प्राप्त होगा CS3, CO, O, H तो CS3, C, double bond O, O, H Note कीजिए पहले इने फिर इनका mechanism देखते है हो गया, मिटा दू दोनों medium में reaction देखेंगे पहले अमलिये medium में फिर छारिये medium में ठीक है अमलिये medium में और छारिये medium में तो सबसे पहले हम देखेंगे सबसे पहले हम कौन से medium में देख रहे हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं अमलिये माध्यम में कैसे होगी सबसे पहले हम क्या देख लेते हैं अमलिये माध्यम में अब क्रिया की mechanism ठीक है क्रिया honoring क्या हो गी ठीक है तो अमलिय माध्यम है और यहां पर हमारे पास क्या है Oxygen है Oxygen के पास क्या होते लॉन प्र होते हैं न तो यह क्या करेगा सबसे पहले क्या क्या करेगा ठीक है तो हम जानते हैं कैसे होगा म verd21 यह लिया हमने c3 c double bond 10 तो और यहां पर एक्स ग्रूप लगा दूこ Bu Su की जगह पर जो हमारा क्लोरीन हो सकता है यह भीर माल यह ग्रूरा प्रप ये लिया यह रिखां़ यह से सघ्ठाफ और झाट क्वीयद के ब्रें क्याल इक रगे चलेंगे त्यांन कि पर s2so4 क्या करेगा h plus देगा oxygen के पास क्या होते है लोन पे यह क्या करेगा h plus को ले लेगा ले लिया अब तो यह क्या बना लेगा और जैसी 3-1 बनाएगा इस पर कैसा चार्स या जागा आगा भई अब इस पर किसकी reaction होगी अब जैसे oxygen पर positive आएगा क्या करेगा इलेक्ट्रों इसमें तो मतलब हक्त Schering नेक्टूनेगेटिव है ergacz इलेक्ट्रों को फेगा अब्त वह सब्सक्राइब वाव्टत करेंगे पजिए एलेक्ट्रोंगा इसके पास लेकिन पलड़ीत। पर क्या कर देगा अटैक कर देगा क्या गएस अब यहां पर क्या गया पोजिटिटिफ distraction यह क्या करेगा यही यहीं पर लिख देते हूं यह क्या करेगा यह यह यहांसे bond के electron और को खीचेगा तो यहांसे कौन निकलेगा यहां से तो h plus बाहर निकला और यहां से x minus तो यह दोनों मिलकर क्या बना लेंगे hx ठीक है? यहां से निकला h plus यहां से निकला x minus यह क्या बना लेंगे hx साथ में एक h plus यहां से भी निकल रहा है यह भी क्या कर रहा है? h plus दे रहा है तो बचेगा क्या ? HSO4- बचेगा न तो यह बापस S2SO4 में change भी तो होना चाहेगा क्योंकि यह उत्प्रेरक काही तो काम कर रहा है तो इस H को कौन ले लेगा यह ले लेगा और वापस से क्या बना लेगा ? ह2SO4 बना लेगा तो यह इस तरह से हमें हमारा प्रॉडक्ट प्राप्ट हो जाता है ठीक है यह तो थी अमलिय माध्यम में यह तो रियक्शन कब हुई है अमलिय माध्यम में इस तरी किसे होती है लेकिन अगर माध्यम छारिय हो तो सेकिंड देखें हम किसमें छारिय माध्यम में कैसे होगी देख लेत से क्या प्रापत होगा स्पापत हो और ह्पाइन इसको चेंज कर देगा किस चेंज अइन में इसको चेंज कर देगा लेका और निकल यह ऑले अब अब पास क्या बन गया फीन-ओक्सब्सийर हैं ऑर हमारे पास क्या है हमारे पास है с और यहां से एक्स माइनस जो है वो बाहर निकल जाएगा कौन निकल गया एक्स माइनस यहां पर बाहर निकल गया तो हमें क्या मिला हमें मिला ओ सी डबल बॉन ओ सी एस तरी यह मिला यहां से कौन बाहर निकला X- X- क्या करेगा यहाँ पर H2O था H2O से क्या ले लेगा proton ले लेगा यहाँ से क्या ले लेगा proton ले लेगा तो हम यह से लिख सकते हैं यहाँ पर हमें क्या प्राप्त हुआ X- क्या करेगा यहाँ पर है हमारे पास HOH है ना तो यहां से क्या करेगा वापस से proton ले लेगा और यहां से OH- बाहर निकल जाएगा तो यह क्या बना लेगा HX plus OH- तो जो हमने OH- लिया था, वो end में हमको प्राप्त हो जाता है, जैसे हमने H+, लिया था, end में हमको प्राप्त हो गया H+, वैसे OH- लिया, वो भी हमको end में प्राप्त हो गया, तो इस तरह से ये reaction complete होती है, और जो phenol है, वो क्या बना लेता है, Oester का निर्मान करता है, इसको बोलते हम ओ ऐसी ली करन ठीक है जल्दी से नोट कीजिए आगे चलते हैं फिर दोहुत सारी रियक्शन करनी है हमको अब जो हम रियक्शन देखने वाले हैं वो है इतरी करन क्या है अभी हमने एस्टिरी करन किया था अब हम करेंगे एथरी करन यानि इथर बनाएंगे इथरी करन या इसको हम क्या बोलेंगे या इथरी करन है या फिर हम इसको क्या बोलेंगे ओ एलकली करन अभी क्रिया अभी अब दिखने रही अब दिखरी होगी ठीक है अब हम कौन सी रेक्शन कराने वाले एथरी करण जिसे हम क्या बोलते हैं O-L-कली करण O-L-कली करण का मतलब oxygen पर कोई alkyl group आकर जुड़ जाएगा वहाँ पर कौन सा जुड़ा था एस्टर में कौन जुड़ा था acyl group जुड़ा था इसलिए वहाँ पर acyl करण हो रहा था और यहाँ पर कौन जुड़ेगा alkyl group तो यहाँ पर क्या होगा alkyl करण होगा है ना एथर का निर्मान होगा वहाँ पर ester बन रहा था यहाँ पर ether का निर्मान होगा तो यहाँ पर होता क्या है यहाँ पर होता क्या है, कि जो हमने फिनॉल लिया है, ठीक है, यहाँ पर है फिनॉल, जब हम इसकी रियक्शन एलकाइल हेलाइड के साथ कराते हैं, किसके साथ, एलकाइल हेलाइड के साथ, यह रियक्शन किसी दुरुबल छार की उपस्तिती में होती है, किसकी उपस्तिती मे दुरूबल चार की उपस्तिती में होती है, हम चार लेते हैं यहां पर, लेकिन कैसा दुरूबल चार, तो हमारे पास क्या प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है, कि जो फिनोल का ऑक्सीजन है, उस पर आर ग्रूप आजाता है, यह क्या बन गया, आर ओ आर, यह भी एक आ समारा चार का क्या काम है यहां पर क्या क्या करेगा यह क्या है प्लस प्लस याग गाह फ्लस तो यह बहुत प्रोडूक्ट बनाए है एच प्लस याग होता है लेकिन एसरी की प्रजेंस में नहीं है एसेड के लिए बहुत सेंसिटेव है एसे अगर रहेगा तो तुरंट तूट जाएगा तो अगर एच प्लस मौझूद रहेगा तो यह एथर जो है बिघटित हो जाएगा ना तो हमको चाहिए कुछ एसा रियक्शन के अंदर जो इस एच प्लस को बने लेकिन तुरंट ही यूटिलाइज कर ले तो हमने क्या लिया चाहर लिया और अमल और चाहर बिलकर क्या बना लेते हैं पानी बना लेते हैं और दूसरा काम क्या है यहां से फीनोक्साइड आयन को बनाना अगर यह एच प्ल एंडिफ प्लॉस्प लेगा तो यहां पर क्या बनेगा Danndra क्यानी लापर चाहर का यूज सτε nor क्या देखते हैं देखते हैं अlt तो क्या नहीं संदेयर और यह है हमारे पास फिनोल यहां पर हमारे पास चुन दिखके हमने क्या लिए हुआ है चार लिया हुआ है, चार का काम क्या है, प्रोटोन लेना, चार का काम क्या है, किस लिए लिया है, H प्लस को लेने के लिए, तहना, तो यह क्या करेगा, H प्लस को लेगा, और यहां से क्या बनाएगा, H2 वो बाहर निकल जाएगा, और यहां से क्या बनेगा, हमारे पास कोई साल भी हो सकता है एक्स क्रोरी नो सकता है ब्रोमीन नो सकता है और हम जानते हैं है विद्यूतित्रणात्मक होती है तो यह एक्स पर यहां से कौन बहार निकल जाएगा एकस माइनस बहार निकल जाएगा तो हमको क्या प्राप्त होगा हमको प्राप्त होगा हमारा एथर क्या प्राप्त होगा हमको एथर प्राप्त होगा साथ में क्या बहार निकला एकस माइनस बहार निकला तो इस तरह से यह मिकेनेजम हो फिनॉल की रियक्शन किस से कराते हैं एरेल सल्फेट के साथ अब क्रिया द्वारा अब क्रिया द्वारा भी क्या प्राप्त होते हैं एरेल एलकिल एरेल एलकिल एथर प्राप्त होते हैं यानि कि अगर हम फिनॉल की रियक्शन किसके साथ करा रहे हैं यहां पर हम देख लेते हैं किसके साथ डाई एलकिल सल्फेट के साथ डाई एलकिल सल्फेट जानते हैं क्या होता है यह होता है S double bond O O C H3 O C H3 ठीक है? तो oxygen कैसा होता है? विद्यू तुरण आत्मक होता है यहां पर क्या हमारे पास OH है क्या है हमारे पास? OH है ना? तो यह reaction कैसे होगी? यह reaction कैसे होगी यहां पर? यहां पर क्या होगा? यहां से यह जो bond है यह polar होता है यह सबसे हो लकारेगा यह Questo और यह इनारे पादेश्ट यह सबसे पहले Yuk फिन्य माइनस में गादट होका निकल जाएगा तो यहांपर हमको क्या प्रप्त हो엔ा programming यह टायस्ट में यह अमरे पर होग सबसे पहले यह क्या करेगा यह अध पर हैंड यह ख़ी next वाल पर पिराप्त होगा में को क्या एफ यहां से निकला और।प बजिटिफ तो यह मिलकर बना लेंगे दोनों यह परोज है तो इस तरह से हमको क्या प्राप्त होगे हमारा है इथर प्राप्त हो जाता है तो यह पुछ रियक्शन्स थी फिनोल की ओ